Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है भारत is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक दमदार और एक बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे भारत की बेटी, हिंदुस्तानी शेरनी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक इंटरव्यू, जिसमें वो न सिर्फ बात करेंगी नए कानून के बारे में, बल्कि भारत में रह रहे शांति दूत और खासकर भारत के कानून का विरोध करने वालों को जम के उधेड़ेंगी। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
क्या जरूरत पड़ी थी मोदी जी को लाडली योजना लाने की? क्या जरूरत पड़ी थी मोदी जी को शादी शगुन योजना लाने की? क्या जरूरत पड़ी थी मोदी जी को कारीगर योजना लाने की? क्या जरूरत पड़ी थी मोदी जी को मुद्रा योजना लाने की? क्या जरूरत पड़ी? इस योजनाओं के द्वारा वो बेटियों को सशक्त करना चाहते थे। वो बेटियों को शिव शक्ति के द्वारा वो बेटियों को चांद तक पहुंचाना चाहते थे। वो बेटियों के पीठ पे पंख लगवाना चाहते थे। वो चाहते थे कि बेटियां उड़े, बेटियां फिर से झांसी की रानी बन जाए। एक निर्मला सीतारमन जी ना रहे, एक स्मृति ईरानी जी ना रहे, करोड़ों के हिसाब से स्मृति ईरानी जी रहे और निर्मला सीतारमन जी रहे। हमारे भारत में 79% लोग शिक्षित हैं और बड़ा सीधा ठोक करके, छाती ठोक करके मैं भी पाकिस्तानी यूट्यूबर्स के सामने बोलती हूँ कि मेरा भारत शिक्षित है और 79% शिक्षित है, लेकिन मुझे सर झुका करके, नजरें झुका करके ये बात भी बोलनी पड़ती है कि इसमें मुसलमानों को मत जोड़िएगा। सच्चर कमीशन की रिपोर्ट जो 2006 की है, वही रिपोर्ट 2023 की भी है कि हम मुसलमान शिक्षा में दलित से भी नीचे है। आज दिल्ली और राजस्थान और उत्तर प्रदेश और बंगाल की सड़कों पर लोग पब्लिक रिएक्शन में 60 साल का ज़ईफ आदमी खड़ा होकर के बोलता है मोदी जी नौकरी नहीं दे रहे, मोदी जी नौकरी नहीं दे रहे। भैया तुझे 60 साल में याद आया कि तुझे नौकरी चाहिए थी? 10 साल से मोदी जी हैं, 10 साल से मोदी जी हैं, 10 साल से मोदी जी हैं, पर 1947 से लेकर के 1977 तक 5 कैबिनेट एजुकेशन मंत्री तो मुसलमान थे,
बात है।
है ना? मौलाना अबू कलाम आजाद, हुमायूं कबीर, मोहम्मद करीम, फखरुद्दीन अली अहमद, नूरुल हसन। क्यों इन्होंने मुसलमानों की शिक्षा के लिए क्यों नहीं कोई काम किया? इन्होंने मुसलमानों के नौकरी के लिए क्यों नहीं कोई काम किया? इन्होंने All India Muslim Personal Law Board पर ध्यान क्यों दिया? इन्होंने वक्फ बोर्ड पर ध्यान क्यों दिया? इन्होंने हलाल सर्टिफिकेशन पर ध्यान क्यों दिया? इन्होंने अजमेर शरीफ पर ध्यान क्यों दिया? इन्होंने इमाम मस्जिद पर, इमाम बाड़ा पर क्यों ध्यान दिया? इन्होंने शाही ईदगाह पे क्यों ध्यान दिया? इन्होंने मदरसों पे क्यों ध्यान दिया? इन्होंने मौलवी, मुफ्ती और मुअज्जिन बनाने पर क्यों ध्यान दिया? इन्होंने मुसलमानों को engineer, doctor, overseer, barrister, ये सब बनाने पर क्यों नहीं ध्यान दिया? प्रोफेसर बनाने पर क्यों नहीं ध्यान दिया? साइंटिस्ट बनाने पर क्यों नहीं ध्यान दिया? IT engineer बनाने पर क्यों नहीं ध्यान दिया? सिविल इंजीनियर बनाने पर क्यों नहीं ध्यान दिया? क्यों नहीं ध्यान दिया? 5 कैबिनेट मुसलमान मंत्री का मतलब होता है हरि भाई 25 साल। 25 साल में मुसलमान तख्ता पलट सकता था अगर ये 5 कैबिनेट एजुकेशन मंत्री जो मुसलमान रहे हैं, जिहादी माइंडेड, इन्होंने अपना 25 साल किसमें बर्बाद किया आपको पता है? इन्होंने अपना 25 साल बर्बाद किया भारत के हिंदुओं को उनके सिविलाइजेशन और उनके गुरुकुल से हटाने का। इन्होंने अपना 25 साल बर्बाद किया मुसलमानों को यह समझाने के लिए कि तलवार लेकर के कैसे सलवार पहनाया जाता है और तलवार के सहारे कैसे सलवार उतरवाया जाता है। इन 5 कैबिनेट मुसलमान जिहादी मंत्रियों ने कांग्रेस के नेतृत्व में हमेशा यह कोशिश की कि कैसे बाबर को अजीम बनाया जाए, कैसे औरंगजेब को अजीम बनाया जाए और कैसे भगत सिंह की कहानी को वो पन्ने फाड़ करके ही फेंक दिए जाए। आज मुसलमान एपीजे अब्दुल कलाम की बात करना भी नहीं चाहता है क्योंकि वो साइंटिस्ट थे। आज मुसलमान तारिक फतेह जी की बात करना नहीं चाहता है क्योंकि वो ट्रांसपेरेंट एजुकेशन के बारे में बात करते थे। आज मुसलमान नाजिया इलाही खान को गाली देता है और हिजड़ा बोलता है क्योंकि मैं शिक्षा की बात करती हूँ और अपने साथ अपनी मुसलमान बेटियों की शिक्षा की बात करती हूँ। आज मुसलमान मुझे गालियां इसलिए देता है क्योंकि मैं अपनी हिंदू बहनों को और बेटियों को समझाती हूँ कोई अब्दुल अच्छा नहीं है, किसी पर विश्वास मत करना। आज दिल्ली की सड़कों पर, उत्तर प्रदेश की सड़कों पर समाजवादी पार्टी के दल्ले और बंदर छाप मुसलमान, लुंगी छाप मुसलमान, 60-60 साल का व्यक्ति, रेड़ी लगाने वाला, पंचर बनाने वाला ये कहता है मोदी जी नौकरी नहीं देते। भैया तुझे इंग्लिश की स्पेलिंग नहीं आती है, तुझे 12th की स्पेलिंग नहीं आती है, तुझे ब्यूरोक्रेट की स्पेलिंग नहीं आती है, तुझे कर्नल की स्पेलिंग नहीं आती है, तुझे लेफ्टिनेंट की स्पेलिंग नहीं आती है, तू मांग रहा है नौकरी, तू मांग रहा है नौकरी। चल तुझे अंग्रेजी नहीं आती माना, तो कुरान के किसी पारे का तू मीनिंग बता दे, तुझे तो वो भी नहीं आता है, तुझे तो वो भी नहीं आता है। इन 5 मंत्रियों ने, जो मुसलमान जिहादी मंत्री कांग्रेस के नेतृत्व में आए थे, इन्होंने मैकोले के मंत्रा को एक्सेप्ट किया और हिंदुओं को उनके सिविलाइजेशन से, उनकी आस्था से, उनकी श्रद्धा से, उनके विश्वास से, उनके वेदों से, उनके ग्रंथों से दूर क्यों किया? ताकि आप इस भारत को हिंदू राष्ट्र ना बनने दें, आपका दिमाग कॉन्वेंट पे चला जाए, आपका दिमाग अंग्रेजी भाषा पर चला जाए और आप अपने भारत से ही बगावत करके विदेश चले जाए, कारोबार करने के लिए विदेश चले जाए, नौकरी करने के लिए, और भारत खाली हो जाए इन मुसलमान बंदर छापों के लिए।
इन मुसलमान लुंगी छापों के लिए। ये था साजिश। आज ओवैसी कह रहा है कि हमारे इस्लाम में दखलंदाजी हो रही है, तब क्यों नहीं कहते हो जब चार मीनार के बाहर निकाह मसियार के नाम पर छोटी छोटी बच्चियों को बेचा जाता है? शर्म नहीं आती है ओवैसी को? शर्म नहीं आती है? पजामा खोल के ओवैसी का मारना चाहिए। मैं तो जिस दिन पहुंच गई ना पार्लियामेंट में, वहीं मारूंगी पकड़ के, उसी वहीं पर मारूंगी पार्लियामेंट के अंदर पकड़ के। इतनी हिम्मत नाजिया रखती है। निकाह मसियार के नाम पर, सफर के निकाह, उसके नाम पर छोटी छोटी बच्चियां, 13-13 साल की बच्चियां बेची जाती हैं चार मीनार के बाहर। उस पर ओवैसी को काम नहीं, उस पर कोई टिप्पणियां नहीं करने को होता है। निकाह मुत्ता के नाम पर 7 साल की बच्चे के साथ 50-50 साल का आदमी इंटरकोर्स करता है। हाथ में अगर आपके सोने का ब्रेसलेट है ना, हैदराबाद में माएँ अपनी बेटी को बेचने के लिए खड़ी होती हैं, क्योंकि आप सही कीमत लगाएंगे, आपके गले में सोने का चेन है और हाथ में सोने का ब्रेसलेट है, आप कीमत सही लगाएंगे उसकी बेटी का, इसीलिए चार मीनार के बाहर लड़कियों का हुजूम होता है माओ के साथ कपड़ा खरीदने के बहाने, और वही खरीद और फरोख्त होता है। हैदराबाद का है ओवैसी, चुल्लू भर पानी में डूब करके ओवैसी को मर जाना चाहिए। हम कैसे विश्वास करें इन मुसलमान समाज के ठेकेदारों पे, जिन्होंने हमारा बाजार लगा दिया है, जिन्होंने हमें कोठे पर बैठाने का काम कर दिया है, जिन्होंने हमसे धंधा करवाने का काम करवाया है। हम उनको अपने समाज का ठेकेदार बनाएंगे? हेमंता बिस्वा शर्मा का पैर धो करके पीने की जरूरत, मैं कह रही हूं मैं, क्योंकि हेमंता बिस्वा शर्मा ने लोकसभा इलेक्शन के जैसे नाजुक वक्त में अपने पॉलिटिक्स और अपने वोट को ध्यान ना देते हुए उन्होंने मुसलमान बेटियों को बचाया है। और जो आक्रोश में वो विधानसभा में कहे हैं कि जब तक हेमंता बिस्वा शर्मा जिंदा है तब तक बाल विवाह नहीं होने देंगे। और बाल विवाह में थर्ड नंबर पर असम था, थर्ड नंबर पर असम था। रिपोर्ट है 2023 की, निकाल करके पढ़ लीजिए, गूगल में देख लीजिए, थर्ड नंबर पे है बाल विवाह में। और मुसलमान बेटियां, मुसलमान बेटियां। शर्म आनी चाहिए ओवैसी को, शर्म आनी चाहिए। बैरिस्टर होकर के 5 बैरिस्टर नहीं बना सका तो कम से कम जब कोई दूसरे धर्म का, सनातन धर्म का व्यक्ति जब हमारी रक्षा करना चाह रहा है तो उस रक्षक के सामने भक्षक बन करके क्यों खड़े हो चुके हो, क्यों खड़े हो चुके हो? हमें तुम नहीं बचा पाए दाढ़ी टोपी रख करके, हमें नीलाम होने से तुम नहीं सेव कर पाए, हिफाजत कर पाए, तो अगर कोई सनातनी कर रहा है हमारी हिफाजत, हमारी आबरू बचा रहा है, तो तुम उस रक्षक के सामने भक्षक तो ना बनो कम से कम।
दीदी, जिस तरीके से आपने बताया, एक तो आपके लिए कमेंट है, एक फायर है ये लड़की, और दूसरा जगरूप सिंह गौतम जी कह रहे हैं जल्दी ऐसी काम जल्दी पहुंचे संसद में, ऐसी कामना है, क्योंकि आप ही की जरूरत है। बस ये है कि आप गुस्से में आके किसी का सर ना फोड़ दे और पता लगे कि एक अच्छी सांसद एक हफ्ता एब्सेंट थी, suspend हो गई।
Very well control my emotion and temperament.
<laughs> बाकी सांसद बदतमीजी इसलिए सस्पेंड हो गए क्योंकि वो गलत करते हैं, आप इसलिए सस्पेंड हो गए कि आपने ज्यादा सही कर दिया।
<laughs> नहीं, I know very well how to control my temperament.
लेकिन आपने जो चीजें
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार बेबाक अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे Hari Mohan Sharma भाई जी ने और नाज़िया जी ने काफी सारे इंपॉर्टेंट मुद्दों पे डिस्कस किया और खासकर नए कानून के बारे में आपको काफी ज्यादा इंफॉर्मेशन दी। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो उसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके किसी लेटेस्ट दमदार और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।